Hey guys welcome to our channel. दोस्तों, अगर आप भी यूएसबी कनेक्ट करते हैं अपने लैपटॉप में या अपने किसी भी डिवाइस से तो यहाँ पर लिखा रहा है switching role of host between devices, ऐसा कुछ लिखा आ रहा है और ये फीचर इनेबल नहीं हो रहा है। जब भी आप फा, फाइल को ट्रांसफ़र करने की कोशिश कर रहे हो तो ऐसा कुछ लिखा रहा है switching role of host between device. तो कैसे इसको सॉल्व करें आज की वीडियो में बताऊँगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें अपने डिवाइस की सेटिंग में कुछ ऐसी सेटिंग करनी पड़ेगी, कुछ ऐसी सेटिंग में कुछ ऐसे फीचर उनको मैनेज करना पड़ेगा जिससे ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो सेटिंग में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे यहाँ पे एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली इस पर टैप कर दीजिएगा। इस पर टैप करने के बाद फिर से मल्टीपल टाइप्स का ऑप्शन शो होना यहाँ पे शुरू हो जाएंगे। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना और यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है डेवलपर ऑप्शन का, तो सिंपली इस पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, सबसे पहले डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर लीजिएगा। इसको इनेबल करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाना है वन बाय वन। नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे हमें मल्टीपल टाइप्स के ऑप्शन शो होंगे। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा यूएसबी डीबगिंग का, तो इसको इनेबल करना पड़ेगा आपको अपने डिवाइस में। 10 सेकंड यहाँ पे वेट करना और परमिशन को एक्सेप्ट कर दीजिएगा। तो इसके बाद क्या करना है, रिवोक यहाँ पे इंस्टॉल बाय यूएसबी इसको भी इनेबल कर देना है, वायरलेस डीबगिंग को भी इनेबल कर देना है। ये जो सारे फीचर हैं ये हेल्प करेंगे आपके फ़ाइल को ट्रांसफ़र करने में, और जो भी प्रॉब्लम आ रही है आपके यूएसबी कनेक्शन में उसको ये प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। आपने यूएसबी ये वाली फीचर इनको परमिशन ग्रांट नहीं करी होती है, जिसके कारण आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है बाद में। तो इंस्टॉल बाय यूएसबी को भी आपको इनेबल कर देना है। इसके बाद हमें नीचे स्क्रॉल डाउन करने पे सिलेक्ट डीबगिंग ऐप, अगर आप कोई ऐप सेलेक्ट करना चाहते हैं जिसमें आप फाइल ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसको भी इनेबल कर दीजिएगा। तो ये सब करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन कर दीजिएगा। नीचे स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन करने पे हमें यहाँ पे फिर से मल्टीपल टाइप्स का ऑप्शन शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमें डिफ़ॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन है, इस पर टैप कर देना है और यहाँ पे फ़ाइल ट्रांसफ़र सर्च कर देना। अगर आप फाइल को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं या फिर इनमें से कोई भी फीचर करना चाहते हैं उस टाइप को यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप चाहते सिर्फ चार्ज हो तो नो डाटा ट्रांसफ़र पर ही सिलेक्ट कर लीजिएगा। इससे आपकी सारी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएंगी।